मैं सादर प्रणाम एवं अभिनंदन करती हूँ, समय समय पर हमें उनका मार्ग दर्शन एवं सहयोग प्राप्थ होता रहता है, मैं आपका हिर्दे से स्वागत करती हूँ और यहां आने के लिए आभारी हूँ 2015 में मैंने जब यह विश्व विद्याले जोईन किया था, तो उसके पहले लगबख 16 महीनों तक यहां पर रेगुलर वीसी नहीं थे, एवं अनेक जटिल समस्याएं व्याप्त थी, जैसे आधे अधुरे खंधर होते 7-8 नए भवन, कोट केसे इसकी भरमार लड़कडाई प् मिल चुकी है, और यह उची छलांग लगाने को तयार है, मैं उन युवाय सनातकों को बहुत-बहुत बधाई देती हूँ, जिनोंने अपने असक परिश्व से अपने आपको आज उपाधियों एवं पदकों के योगिसित किया, इस प्रांगण में उपस्तित सभी अभवा को भी मैं बहुत-बधाई देती हूँ, गुरुभ घासिदास केंद्रिये विश्व विद्याले के कुल्पती के रूप में, आज आपके समक्ष विश्व विद्याले का संशिप्त, प्रगती प्रतिवेदन प्रस्तुत करते हुए, मैं अत्यंत प्रसनता महसूस कर रही हू जैसा कि हमारे पवित्र ग्रंथ श्रीमत भागवत गीता में कहा गया है कि ना ही ग्यानेन सद्रिशंप, पवित्र में विद्यते हमारे विश्व विद्याले का प्रसम करतव्य है, टीचिंग, रिसर्च और इनोवेशन में गुर्मत्ता का उन्नेयन। इसके अलावा सैक्षनी गुर्बंता बनाए रखने है तू, अनेक अन्य सफल प्रयास भी निरंता जारी है, जैसे एकडमी कैलेंडर का समय बदपालन, समय पर रिजल्ट वर डिग्रियां, च्वाइस बेस्ट क्रेडित सिस्टम को एफेक्टिवली लागू करना, कैंपस मे नहिशुल्क वाइफाई की सुविधा, सेवन फुली एक्विप्ट स्मार्ट क्लासरूम, उन्तिस सेमी स्मार्ट क्लासरूम, लुप्त प्राय भाषाओं के संरक्षण के लिए अत्याधुनी कंप्यूटेशनल लैंग्वेज लाब, ओनलाइन कोर्स की सुविधा है तू, म अंग्रेजी भाषा हेतू लैंवेज लाब, हमारी सेंटरल लाइबरेरी में लगबाग 1,70,000 पुस्तकें, 5,500 e-books और रिसूर्सें से भरपूर हमारी सेंटरल लाइबरेरी इस्थापित की गई है, हमारे शात्रो सिक्षक लाइबरेरिया लाब में बैठे-बैठे, वहां लगे computer पर दुनिया के लगबग सभी प्रतिश्चित research journals को पढ़ सकते हैं इस नवीनतम digital infrastructure के माध्यम से campus में knowledge anytime, anywhere और knowledge at fingertips को सुनिश्चित किया गया है वहीं शात्रों के समग्र विक्तित विकास के लिए NSS, एक भारत, शेष्ट भारत, स्किल डेवलप्मेंट, अन्वेशन, स्वयम प्रभाद चैनल, मूक्स ये सभी शात्रों को अफसर प्रदान किये गए हैं इसके लावा अनेक अनेक एक्स्ट्रा कुरिकुलर गतिविदिया ह जिसमें की शात्र भाग लेते हैं, उन्नत भारत, मुझे ये बताते हुए बहुत खुशी होती है, ये उन्नत भारत अभियान के तहट हमने आसपास के ऐसे नो गाउं गोद लिये हैं, जो की जन जाती बहुल हैं, यहां हमारे विद्यारती अनवरत कैम्प लगाते हैं, और अनेक गतिविधियों के द्वारा गाउं और जमीन से जुड़ते हैं, और इसे ग्राम भासियों को सीधा फैदा पहुचता है, हेफा के अंतरगत फंड मिलना बहुत ही दुरूह प्रक्रिया थी, लेकिन हमने अनेक भवनों को पूर्ण कराया, अनेक नए भवन के लिए हमन बड़ी राशी पाने में सफलता पाई है, गुण बत्ता ये शोद को बढ़ावा देने के लिए भी बहतपूर्ण प्रयास किये गए हैं, वर्तमान में लगभग 429 लाख रुपे के 187 रिसर्च प्रोजेक्ट संचालित हैं, जिनके लिए प्राप्त अनुदान राशी 1244 ल जादा MOU, राश्टी और अंतराश्टी इस सरकी किये गए हैं, भारत सरकार की Global Initiative for Academic Networking ज्यान योजना के तहत हमने विदेशी हम experts को यहां पर बुलाया है और एक एक हफ़ते से भी ज्यादा के courses, सिख्षकों को और विद्यार्थियों को available कराया है, शोध के लिए विश्व विद्याले Research Entrance Test लगातार आयोजीत किया जाता है और इस समय लगभग हमारे 200-200 research scholars available हैं, हमारे 949 research paper globally recognized journals में प्रकाशित हुए हैं, यह विश्व विद्याले महान संत गुरु घासीदास जी के नाम पर स्थापित है, जिन्होंने अपना सारा जीवन वंचित वर्गों के उत्थान के लिए समर्पित किया, उनके जीवन से प् प्रियास भी किये गए हैं, जिसके अंतरगत किसानों को विश्व विद्याले में क्रिशी, मत्सिपालन, वर्मी कंपोस्ट, सेरी कल्चर, बायो फर्टिलाइजर आदी की चैनिंग दी जाती है, पारंपरिक जड़ी बूटियों के ग्यान संवर्धन हेतु हर्बल गार्डन भी बनाया गया है, शात्र हित में किये जा रहे हैं, प्रियासों के सकारात्मक परणाम सरूब, वर्ष 2018-19 में राश्ट्री इसकर की प्रतियों गिताओं, जैसे नेट, स्लेट, गेट, सिविल सर्विसेज, राज्य सर्विसेज आदी में बड़ी संख्या में हमारे विद्य हमने National Academic Depository डेवलप की है, जिसमें 10,000 से ज़्यादा डिग्रियां अपलोड की चुकी हैं, और विशु के किसी भी कोने से शात्र शात्राएं अपनी डिग्रियां वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, Financial Management की चर्चा में जरूर करना चाहूंगी, हमें मैं बहुत ही विनमरता प्रतिष्ठा में वृद्धी हुई, जिसके सकारात्मक परिणाम देखने को मिल रहे हैं, इस संबन्द में कुछ आंकड़े बहुत संशेप में शेयर करना चाहूंगी, 2019 में जहां विश्व विद्याले में कुल शात्र संख्या केवल धाई हजार थी, वह अभी वरतमान में साड़े साथ हजार है, आने वाले दिनों में हमारा प्रोजेक्शन साड़े ग्यारा हजार से भी ज़्यादा इसे बताता है, उलेखनी यह है कि इसमें शात्राओं की सं कि अभी 219 से बढ़कर 210 से बढ़कर 314 हो गई है सारांश यह है कि हमारे विश्व विद्याले की शात्र शात्राओं का ना केवल राश्ट्री और अंतर राश्ट्री एसरका एकाडमिक और प्रोफेशनल डवलप्मेंट हो रहा है अपितु सिक्षा के साथ संसकार का भी निर् हेतु हमारे विद्यारती देश प्रेम राश्ट्री एकता एवं अकटनता हेतु प्रतिबद्ध है मुझे पूरा विश्वास है कि आप सब की शुभ गर्मामई उपस्थिती नवीन उर्जा और उस्साह का संचार करेगी आपके आशीर वचन हमारे लिए मार्ग दर्शक ब सकेंगे मैं पुनह आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ एवं सादर धनेवाद देती हूँ जै हिंद जै भारत मैं कुल्पती महोदिया से मंच पर उपस्थित अतितियों का स्मिर्थी चीन से स्वागत करने है तु अनुरोद करता हूँ सर परतम मैं मानिय कुल्पती महोदिया से अनुरोद करना चाहूँगा कि शामरोग के मुक पर उपस्थिति भारत के मानिय रास्पती महोदिय जी को स्मिर्थी चीन पर लान करें अब मैं मानिय कुल्पती महोदिया से अनुरोद करना चाहूँगा कि शामरोग के शामरोग के शामरी अतिति मानिय रास्पाल महोदिय जी को स्मिर्थी चीन पर लान करें अब मैं मानिय कुल्पती महोदिया से अनुरोद करना चाहूँगा कि शामरोग के विशी स्थिति मानिय मुक मंत्री जी को स्मिर्थी चीन पर लान करें अब मैं मानिय कुल्पती महोदिया से अनुरोद करना चाहूँगा कि मंचा शीन मानिय कुल्थी पती महोदिय जी को स्मिर्थी चीन पर लान करें मैं हमारे मानिय कुल्थी पती प्रोफेसर अशोक मोडग जी से उद्वोधन प्रदान करने हैं तो साधर अनुरोद करती हूँ परम सम्माननिय श्री रामनात कोविन रजी भारत के गड़राज्य के राष्ट्रपती सम्माननिय सुश्री अनुसुया विये की जी राज्यपाल चत्तिस गड़ सम्माननिय श्री भूपेज बगेल जी मुख्यमंत्री चत्तिस गड़ और जिनकी अकादमिक परिकलपना से यह विश्व विद्याले उन्नयन के नयने शिकरों के ओर अग्रसर है प्रोफेसर अंजिला गुक्ताजी कुलपती गुरु घासिदास केंदरिय विश्व विद्याले कार्य परिषत एवं विद्या परिषत के सदस्य गण समस्त संकायों के संकाया ध्यक्ष गण प्रोफेसर शैलेंद्र कुमार कुलस अचिव समस्त विभागात ध्यक्षगण, शिक्षक, अधिकारी, एवं कर्मचारीगण, युवास नातक, विध्यार्थीगण, विभिन्न प्रिंट, एवं इलेक्ट्रोनिक मीडिया के प्रतिनिधीगण, एवं उपस्थित, गणमान्य, अतिधीगण, भाईयो और बेनो महान समाश सुधारक एवं संत शिरोमनी, गुरु घासिदास के नाम से स्थापित, इस विश्व विध्या लेके अश्टम दीक्षान्त समारों में उपस्तित होना मेरे लिए हर्षय और गवरों का विशय है इस समारों में उपाधी ग्रहन करदे वाले सभी विध्यार्थियों को मैं कोटी-कोटी बधाई देता हूँ साथ ही अपने परिश्रम और मेधा से स्वर्ण पदक प्राप्तकर विश्व विध्याले को गवरवान वित करने वाले चात्र चात्राओं को उनकी उपलगधी के लिए बधाई एवं शुभका मनाई देता हूँ संतेनाम पंध के प्रवर्टक के रूप में ख्याती प्राप्त गुरुगासिदास जी ने समाज में व्याप्त विशमता, शोश अंतथा जातिवत वेदभाव को समाप्त करने के लिए आजीवन संगर्श किया उनका मानना था कि समाज में प्रत्यक व्यक्ति समान सामाजिक हैसियत रखता है मुझे जानकर बहुत ही प्रसन्नता हुई कि आज 74 छात्रों को पदक एवं 75 छात्रों को पिएजडी की उपाधी से सम्मानित किया जा रहा है आपकी इन उपलद्धियों से हम सभी गवरवान वित है एवं इस उम्मीद के प्रती आश्वस्त है कि आगामी जीवन में आप और बड़ी सफलताये अरजित कर पाएंगे गुरु घासिदास विश्व विद्याले के इस अश्टम दीक्षान्त समारों के यादगार दिवस पर मैं विशेश रूप से इनके अभिभावकों को बढ़ाई देता हूँ जिनों ने अपने बच्चों को प्रोच्छाइद करते हुए आगे बढ़ाया आपके धैर्याओ विश्वास के फलस्वरूप आपके बच्चे सफलता की उच्चाई पर पहुँच सके यह हरशा का विशाय है कि उपाधी एवं पदक प्राप्त करने वालों में काफी संख्या छात्राओं की है आज का दिन आपके लिए एक सोपान के पूरा और दूसरे सोपान के प्रारम भका है आगे के सफर में आपको बहुत सी चनोतियों का सामना करना पड़ेगा मुझे विश्वास है कि इन चुनोतियों का सामना करने के लिए विश्व विद्याले ने आपको पहले ही तयार कर दिया है ये वास्तो में सरालिय एवं प्रशासनिय कार्य है जिसके लिए मैं सभी शिक्षकों एवं प्रशासन के सभी आंगों को साधुवात देता हूँ डिक्षान तसमारोह विद्यार्थी जीवन का महत्व पूर्णा उसर होता है चातरों को अपने जीवन में शिक्षा के साथ नईतिक्ता, इमानदारी, करुना और दया जैसे गुडों को भी अपनाना होगा जिससे आप सर्वगुन संपन्न होकर प्रदेश और देश के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दे सके जीवन में लक्ष स्पष्ट होना चाहिए और लक्ष की प्राप्ति के लिए निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए कठिन परिश्रम, सहन शीलता, आत्म विश्वास और सकारात्मत मनोवृत्ति से कुछ भी प्राप्त किया जा सकता है परिस्थितिया कितनी भी विशब हो, हमें बिनारों के चुनवतियों और बाधाओं का सामना करना है एक बार, उन्हा मैं स्वर्ण पदक एवं पिएजडी की उपाधी प्राप्त करने वाले सभी होनार चात्र चात्राओं एवं उनके अभिभावों को बधाई एवं उनके उजवल भविश्य की कावना करता हूँ, जय हिन, जय भारत मैं कुला दीपती महोदेश अनुरोद करता हूँ, कि असनात्कों को प्रस्तूत करने हेतू, विभिन विद्या पीठों के अधिस्ठाताओं को अनुमती प्रदान करें महोदेश मैं प्रोफेसर देविंद्र नाज सिंग अधिश्ठाता कला विद्या पीठ, कुल छचात्र छात्राओं को आपके सम्मोग डाक्टर राफिरास्पी उपाधियत प्रस्तूत करता हूँ, जिनोंने अपनी अपनी परिच्छा के पाठे विश्यों का यथाविध अ अधियर्थियों को इनकी उपाध ये अनुसासन प्रदान कर इन्हें सम्मानित करें। अपनी अपनी उपाधी योग्यता प्रमानित की है। मैं प्रार्खना करती हूँ कि इनमें से उपस्थित अभ्यार्थियों को इनकी उपाधी हे तु अनुशासन प्रदान कर इन्हें सम्मानित करें। अपनी अपनी उपाधी योग्यता प्रमानित की है। कि इनमें से उपस्थित अभ्यार्थियों को इनकी उपाधी हे तु अनुशासन प्रदान करें। इन्हें शमानित करें। अपनी अपनी उपाधी हे तु प्रमानित करें। जिन्होंने अपनी अपनी परिक्षा के पाथ विशूत का यथा विद्य अध्यन करने के उपरांथ स्वास्व परिक्षा द्वारा अपनी अपनी उपाधी योग्यता प्रमानित की है। मैं प्रात्ना करता हूँ कि इन्में से उपस्थित अवियर्थियों को इनकी उपाध हे तु अनुशासन प्रदान कर इन्हें समानित करें। Sir, I, Prof. Veshan Singh Rathod, Dean School of Studies in Education, present unto you the following nine candidates who have been examined and found qualified for the degree of Doctor of Philosophy, to which I pray those present may be admitted. Sir, I, Prof. Veshan Singh Rathod, Dean School of Studies कि इन्में से उपस्थित अवियर्थियों को इनकी उपाध ही ये तु अनुशासन प्रदान कर इन्हें सम्मानित करें। उपधी धारण करने की अनुमती प्रदान करते हुए निम्न निर्विष्ट अनुशासन दे रहा हूँ। मैं तुम्हें इस प्रकार उपदेश देता हूँ। सत्य बोलना, अपने कर्तव्य का पालन करना, स्वाध्याय करते रहना। प्रतिग्या करता हूँ। प्रतिग्या करता हूँ। अपनी माता और मात्रुभिनी को देवी मानना, अपने पिता को देवता मानना, अपने अध्यपक को देवता मानना, अतिथी को देवता मानना, जो अनन्दित कर्म है उनका आचरन करना अवरो का नही। प्रतिग्या करता हूँ। यही शिक्षा है, यही अनुशासन है, यही उच्च शिक्षा का सिध्धान्त है, यही आदेश है, तुम इसी प्रकार आचरन करना, अवश्य ही तुम इसी प्रकार से आचरन करना, तुम्हारा मार्ग कल्यान मैं हो. महोदै विभिन अध्यान शालाओं के असनातक असनातक उत्तर उपाधी तथा असनातक पत्रोपाधी के लिए शत्र 2018-2019 में जिन अभियर्थियोंने अपनी अपनी परिच्छा के पाठबिशयों का यथा विदी अध्यान करने के उपरान श्वाश्वा परिच्छा द्वारा अपनी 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 उपाधी पत्रोपादी योगिता प्रमानित की है प्रंतो दिछान शमारों में उपस्तित नहीं है मैं प्रातना करता हूँ कि उन अनुपस्तित कुल 2106 छात्रों को उनकी उपादी पत्रपादी प्रदान का शमानित करें गुरूग हसिरास केंद्रिय विश्व विद्याले के कुलाधि पतिपद के स्वनिहित अधिकार से मैं अनुज्या प्राप्त अनुपस्तित सभी छात्र छात्राओं को उनसे संबंदित सनातक सनातकोत्तर उपादी तथा सनातक सनातकोत्तर पत्रोपादी धारण करनी की अनुमती प्रदान करता हूँ तथा उपदेश देता हूं कि वे अपने जीवन एवं आचार में अपने को उपाधियों के सिद्ध करे योग के सिद्ध करे महोदय मैं आपके समच उपस्तित छाथ छातराओं में से नौ विद्यार्थियों को जो समस्त अधियन्शालाओं का प्रति निधिद्व करते हैं प्रस्तूद करता हूं जिन्होंने इस विष्विद्यालय की सत्र 2018-19 की विभिन परिछाओं में प्रतम श्रनी प्राप्त कर प्राविन्य सूची में प्रतम स्थान प्राप्त किया है मेरा निवेदन है कि इन्हें विश्विद्यालय एवं दान दाताओं द्वारा प्रदत संदान निधी से अस्थापित पदक से विभुशित किया जाएं बीएसी ओनर्स गनीत कुमारी क्विणी यादव विश्विद्यालय पदक एवं विश्विद्यालय दौरा दोहजार उनीश में आयोजित समस्त परिछाओं में सरवाधीक अंग प्राप कर गुरुघासिदास पदक कर दोहजाओं विब हैसे पता प्रañ罂 में समस्त प्राप कुमारी की विभुवर हाओं सर्थ विभुवर हा जाएसी क्या ऑताँ Gỏi बत्रावरी किया रीदिते। कि रावर में स सब्सक्रेवीद में में समस्त पत्रों कर ग्लावच धिवास एम लिव और इंफॉर्मेशन साइंस बिनोथ कुमार खूटे बिश्विद्याले पदक एम अर्थ सास्त किशोर कुमार कुठारी बिश्विद्याले पदक बिए सी ओनर्ष भौतिक सास्त कुमारी चंद्रिका बिश्विद्याले पदक बीकॉम ओनर्ष कुमारी पूजा पटेल बिश्विद्याले पदक मसी प्रानी सास्त कुमारी अर्पिता नाहाक बिश्विद्याले पदक बीटेक मेकैनिकल इंजिनरिंग देवारून दास भौमिक विश्विद्याले पदक दी फर्मा कुमारी अयुशी शिंग बिश्विद्याले पदक बीकॉम एललबी कुमारी माधुरी मरकाम विश्विद्याले पदक जाट स´चर बिज सेज्विद्या जाटी है इंज्ओते पिल्देट्वपोन में विश्विद्यालें मारी अर्मारी सुर्भी है मैं हमारे आज के समारो के मुखे अतिथी श्री रामनात कोविंद जी भारत के मानेनी राश्पती जी को नव निर्मित पांच भवनों का उद्गाटन करने हेतु सादर अनुरोद करती हूँ मैं आज के समारो के विशिष्ट अतिथी श्री बूफेश भगेल जी मानेनी मुख्य मंत्री 36 गर्शाशन को उद्गवेद नेतु सादर अमंत्रित करती हूँ गुर्खासिदास के अंद्री की सुद्धियल है बिलासपूर के अश्टम दिक्छान समारो के आउसर में माननी राश्पती श्री रामनात कोवीन जी समान्या सुष्री अंसुयावीके जी माननी राजपाल प्रोफेसर असोक मोडग जी कुलाधि पती गुर्खासिदास के अंद्री विश्विद्धियल है एवं विश्विद्धियल है परवार के सदसगन, विद्धियार्थी गन, मीडिया के साथियों, गणमान अतिति गन, हदाड़ी साथियों, मैं उन सभी विवासाथियों को बढ़ाई देता हूँ, जो अस्टम दिक्षान समारों में सोन पदा का रुपाधी प्राप्त करने वाले, सभी विद्धियार्थियों को बढ़ाई देता हूँ, और ये भी काना चाहता हूँ, कि जो नौ मेडल प्राप्त वे उसमें से छए लड़कियां हैं, तीन लड़के हैं, उसमें अंसुचिज जाती की भी हैं, जन जाती की भी हैं, पिछे वर्गी की लोग भी हैं, जो मेडल प्राप्त के उन्हें धेर सारी बढ़ाई और सुबकामना, मैं उन सभी साथी उसमें बढ़ाई देता हूँ, जो बेरित में नहीं आपाए, किसी स्रेंडी में उत्ते हिन होकर उपादी हासिल कर रहे हैं, मेरा मानना है, सभी के लिए कुछ न कुछ बेहतर करने का आऊसर हमेष् Khalण भिराता है। सवाल सिर्फ या है, कि आप किस समय या तै करते हैं, कि आपका लक्ष क्या है, और उस लख्षों पाने के लिए आप जी जहां से कब जूटते हैं आदरनी साथियों जब आप ठान लेते हैं तो कोई ताकत आपको रोक नहीं सकती यह यह सकती की पहचान है मुझे खुसी है कि आज 36 ज़र की विद्ध्यारती तत्तिक छेत्र में अपनी युग्जिता का परचम फारा रहे हैं प्रिचात्र सात्राओं आपके इन उपलब्द्यों से हम सभी गरवानित हैं और आस्वस्त हैं कि आगामे जीवन में आप और भी अनिक सफलताएं अरजित करेंगे हमें इस बात पर भी गर्व है कि अप्तदेश का एक मात्र केंडरी विस्युद्याल है उन महां संथ गुरुखासी दाज़ जी के नाम पर है जिन्होंने आज से दोसों वर्स कूर समासुधार एवं मनके मनके एक समान के अलग जगाई थी जिसकी जर्रत आज पूरे दुनिया को है मुझे पूर्ण विस्वास है कि संथ गुरुखासी दाज़ जी के आजरसों एवं शिक्षा का अंसरन करते हुए यहां के चाथ एवं उनके शिक्षक चत्तिल कर राज़ जी के पुछतर सिक्षक, सिक्षा और अंसंदान को नई उचाईयों पर लेकर जाएंगे सिक्षा किसी भी समाज के वह आदार सिला होती है जिस पर स्रेश्ट बिक्ति का निर्मान होता है यही स्रेश्ट बिक्तित राश्ट निर्मान में सबसे महत्वण भूम का निवाती है मेरा मानना है शिक्षा ऐसी हो जो ना सिर्फ ग्यान दाई हो बलकि जीवन में विनम्रता और नैतिक मुल्यों का स्रिजा नियुवम संपोसन भी करती रहे छात्रों को सफल नागरिक बनाना विस्वद्याले के महत्वण उद्देश में से एक है आपको शिक्षा आपको मानाता तो यह मात्र भूमी के सम्मान के लिए प्रेरित करेगी मुझे पूर्ण विश्वास है कि आपका ग्यान आपके बूद्धिमता जो इस विस्वद्याले से प्राप्त की है वह जिवन के समस्त बाधाओं का सामना करते हुए सफलता के नए सिखर में पहुचाने में सायक होगी आप सभी को अपने चरित निर्मान प्रेम राष्टी एक्ता की परंपरा को बनाये रखने हैं तो सवयम को समर्पित करना होगा किस विश्वद्याले की सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि उसने कितने गुणात्मक छात्र तयार किये एवं महां के शिक्षकों ने अनुसंधान एवं विकास के छेत्र में कितना महत्पुन कार किया है आज की हुआ अपने परिवेश तेकनालाजी को ज़्यादा सहस्ता से समझ रहें और आत्मसाद कर रहें है मेरा मानना है यहाँ को जितनी जरुरत ने साधनों की है उससे अधिक जरुरत उन पर विश्वाज जताने की है उनकी प्रतिभा को पहचानने की है अच्छी पढ़ाई करने का मत तो अपने इस्थान पर राता ही है लेकिन अन्य गुण कौसल विसस्ताय भी यौओं के लिए कई रास्ते खोलती है जिससे वह अपने आपको सिद्ध करने का आउसर मिलता है आज की सबसे बड़ी जरूरत विभीन छेत्रों से आ रही मांगों के अंसार माना संसाधन उपलब्द कराना है इसके लिए मेरा मानना है कि विस्विद्यायलों के पाटकरम और सोथ सुधायें भी इसी आउसकताओं को पूरी करने वाली होनी चाहिए इस्थानी संसाधनों का बेहतर उपयोग वेल्य एडिसन इस्थानी विकास के माद्जम से छेत्री विसंगतियों को दूर करना भी आज एक चुनोती है और इसका सामना करने के लिए उच्छ सिक्षा के छेत्र में बिहारिक बदलाव के आउसकता है हमने यह देखा है कि 36 गड़ के इसमिता, संस्कृती, विरासत और लोक रंगों का सम्मान करके हम जनता के विकास में सरलता से भागीदार बन सकते हैं इसलिए विवाओं को इन मुल्यों से जोड़ना और इसके सांत लेकर आगे बढ़ना जरूरी है 36 गड़ के चार चिनारी, नर्वा गर्वा गुर्वा बारी की परकल्पना पर आज उस सिक्षा के सांत प्रतेक विद्यार्थी को अपने ग्राम के विकास, पशुधन के सरक्षन और किसक जिवन के विशिया को अध्यन अध्यापन के छेत्र से जोड़ने के आउसकता है ताकि उस सिक्षा जिवन के सभी पहलों से जुड़ सके इससे हमारी विशियुद्यालों के विद्यार्थी, सुधार्थी, अपने अंचल की संस्विती और अस्मिता को विश्वपटल पर नई पहचान दिलाने में मात पूर्ण भूम का निभाने में सफल होंगे हम प्रदेश के महाविद्यालों को बरसों पुराने अभाओं से निजात दिलाने के लिए एक और जहां पंद्रा सो सेख्षणिक तथा खेल अधिकारी के पदों की भरती कर रहे हैं वहीं खेल प्रदभाओं को समारने के लिए 36 गर खेल प्राधिकरन का गठन किया गया है खेलों के विकास के जिम्मेदारी निभाने में और द्योगिक संसाओं को भी सामिल किया जा सकता है हम ग्राम पंचायतों में राजय गांधी युवा मितान कलब का गठन करने जा रहे हैं जो युवा वुर्जा का उप्योग श्रिजनात्मक तथर अचनात्मक कारियों में करेंगे खेल और विवने वदाओं के प्रिदभाओं को ग़ाओं से लेकर राजिस्तर तक चिन्नित और चैनित करने के लिए युवा महँसा का आज़न किया गया है और इसे हर साल करने का निर्णा लिया है हमने यवाओं के प्रेज़ना सुरूत स्वामी वेकनन जी के रायपूर प्रवास की इस्मृतियों को सहेजने के लिए उनके प्रवास इस्थल को इसमारक के रूप में विक्सित कर रहे हैं अउस्दिता में करवाई सुरू कर दिये हैं उनके वैज्ञानिक और सरधर्म संभाओं के विचारों से यहाओं को सही दिसा मिलेगी मैं चाहता हूँ विस्दैले से उपाधी पाने वाले विवाद अपने रुजगार ततक कहरेर के साथ समाजिक जिम्यदारियों के निरुहन में अपनी भूमिका निभाएं नीमी तरुप से कुछ समय समाज को देना सुनिश्चित करें साथ के उजनाओं और कारक्रमों से इस्थानी जनता से जोड़ने में अपना योगदान दें एक बार मैं फिर कहता हूँ यहाओं की छमता उनके रचनात्मक सोच पर विस्वास करके ही हम प्रदेश और देश का विकास कर सकते हैं मैं यहाओं से अपील करूँगा कि वे अपने देश के महान विभीतियों सुतंतरता संग्राम से नानियों देश को आजादी के बाद साथ दस्गों में अपने मेधा त्याग तपस्या से विकास के वर्तमा सिकप पहुँचाने वाले लोगों के बारे में जाने समझें अपने महान सविधान के बारे में ना सिर्फ जागरुख हो बलके अन्य लोगों से इस विशवा पर चर्चा करें सेधान के रक्षा का संकल्प लें आज से आपका जीवन एक नए अध्यास का सुरुआत हो रहा है मैं आप सभी को बढ़ाई हम सुप कामना देते हुए आप सब के उजल भविसी कामना करता हूँ धन्यवाद जैहिन जैशातिज़गा मैं हमारे समारो के मुख्याति थी जो हमारे उपर महती करपाकर इस विश्य विद्याले में पधा रहे है मानिनी श्री रामनाथ कोविंद जी भारत के राश्चुपती को दीक्षांत भाशर प्रदान करने हेतु सादर आमंत्रित करती हूँ गुन भाश्चिगाः के चलिद्याले मेरा स्ट्रव के लिए समारो में पर मुख्यों सल्षे सट्रिकर की राजपाल दूजी एंजी आविचे मुखमती की भूचेश परके पुलपकी प्रफिस्ट अच्छोग मोजट, फुलपकी प्रफिस्ट अजिला उस्काः, सबीर रन्मानाजिशिगंग, वर्टिक्षक गर्ण, पुल हेरो पर्द माहिजिशिगंग, जेविरो पचलू. सत्राव संसा पर गुरुग अचिधाटी के नाम करें थाविश्ट अच्छछेशिगं, जेविरो प्रफिस्ट अच्छेशिगंग, आप जब सके बीकादर, बुझे पहुए पहुए सकनता होगी. यह एक शुकर संजोग है कि आज में किस्तान समारों का आज है, आज सों पार के दिन के आज है। हम सब दो जांते हैं कि गुरु धाती ताजी के अन्मायूं की मानता के इससाथ, सों पार के दिख्वों इसे स्वोर्ट सफू रहांते हैं। क्योंकि सौंपार के इजन संस्ता संस्ता हिस्ती में गुरु घासी का अवतारम हुआ। गुरु घासी गाजी में समाज के गंदोर बदों के अज़्शारों की इस इस इंगर्स किया। उन्होंने लोगों को आपकी में चुल, सतास्तम अरश्चा से रहने और सब्सक्र के बात करने का संदेश। उनका संदेश था इसका कि वो मदी जी ने भी मुदेश दिया मन से मन की एक समान। हाथाथ सभी मन से एक समान। कोई केते विखे कि सत्य मानों का आउशन, सत्य की शेवा, करना, सेटन, जेन, सैयं, श्री, सता चरिक्त का प्रदीव है। इसलिए लोगों को सत्मान का इसमान और राश करना चाहिए तता समी अरश्णों के सत्य रस्मों का आज़ करना को। सत्य का अरुआई करना का सम्मान करने की यह भी जाने राश्णों मुझे पुर्मो खासिदाय जी की कावं जन्य उन्य गुद्मी गिरोग फितांकी यात्रा के स्लोसल में प्रावग वहांगर मैंने शां़की वा संदेश का शां़की अग्वाव का संदेश देने लाए जैद खांकी भकता के जासन देख हुआ मुझे इस्वरा है कि तिख्वी बार 6 नॉवंबर 2017 कि आत्रा किस्व में मुझे रूप के अंग्याईयों में जैश्वाम की एक प्रतिक्रशी भी धेटी गेगी, जिसे मैंने राट्पतिक्रण में सम्चित इस्थान दिया। प्रतिक्रशी भी अंग्याईयों में सम्चित इस्थान दिया। प्रतिक्रशी अंग्याईयों में सम्चित इस्थान दियाईयों में सम्चित इस्थान दिया। प्रतिक्रशी अंग्याईयों में सम्चित इस्थान दिया। प्रतिक्रशी अंग्याईयों में सम्चित इस्थान दिया। सम्चित इस्थान दिया। लेकिन आप सबने अपने छोटे राई पहनों जो आज भूट की परिक्षा में अपियर हो रहे हूं। उनकी अप्रतिक्रशी अंग्याईयों से आपने बहुत बढ़ी नगश्थान दिया। इसके लिए आप सबी सहरावना के पात, प्रिय विध्याष्यों, आप मेंसे इस विध्याष्यों को आज पोड़ना पदर को रुपादिया आप आप बोजे ही हूं। उन सबको मिले तर्पाई देजाए। मुझे इस विध्याष्यों का प्रियाष्यों के प्रियाष्यों की संक्रेट जबाने से। और जैसा है कि मुख्यमंत्री भी मुझे लेख दिया, यहां पर हमारे तस यह जो रिष्यो है, वो छे मुझे और नहीं ह्यां बर कि रिष्यो है शार है और टीम का, क्योंकि एक बेटी हमारी जो प्रीनी याद ओगो हो, उसको एक मेटल निम्बर की दो मेटल है, इसनी एज फानों की, आने वालों की संजया रहो सकती है, वेट्यों की उन्ये Bootनों की संजया einो सकती है, और वेट्यों की संजयाadow की कियों तिन हमारे बेट्यों की गडंद है, लेकिन इसने साथ मेजल आसेत दी». और मैं सोच रहा हूँ कि इस बच्छी का जिसने दो वेलत आसिक दिये है, उसके माता पिता ने उसका नाप खुईनी, खुईनी आदो लेकिब उसने अपनी परफॉर्मेंस, इक्सेलें, इन परफॉर्मेंस के देरे साविद कर दिया है, यो खुईनी से बढ़ करके आप खु क्यारे कि जैट को ओव नामंकर में भी बेटियों की सिर्शा बढ़ लाए, बेटियों की रुख लख्यों को लेख कर जोसा होता है, कि आवसर में पर बेटिया हाँ से जोने उक्रस्त भजशन करती, ये सुझायर अरथ की एक तस्थीव है, जो आज हम सम्लोग बेटियों के सब्सक्राइब की आपके माताज़ता और सिक्षकों के तरेव सहायता, मारज़स्त भर इसने की बहुत बड़ी भूद्वादा है, उनके समाद्वन तक प्धिवत्वत्वता की जबता कालोजे उनके संतुस की अजे छेरों पर दिखाए, उपलग्णों की होग्या और बु आपके मातों, शिक्षकों सब्सक्राइब करणाज़ना की दिखाए, उनके होग्या अधिर सिक्षण टापनों कुछ देश के वार दिखीत मैं अलग्या बालकी एक अच्छा इंस्नान करनाAY और जिए प्राया क्याताम की जो अच्छा इन्सान होगा ये भी हो ड़ग्शा तो अच्छा इंसान होगा और यह भी अच्छा पती भी हो सकता है और अच्छा पिता भी हो अच्छी इंसान बन करके उप्रती है तो वो एक अच्छी पत्री अच्छी मा और अच्छी बेटी के लिए उप्रका नहीं है विजित ने नयतिक मूझ्यों का समाविस बहुत आवस्तुप, क्योंकि नयतिक मूझ्यों के इना फ्राक्ष विजिया समाजिे विए हम्यादobs कारी नहीं है प्रियैशी शक्षठ कामिन के प्रति सम्मान और समय पावल्य से जीवन हुदों कसम चाथ। कभी भिज्याती गम एक लोग कामिन के देश के सचे नागरिक बन सही है और कामिन की सासन को नज़ोर बना। आज दुनिया इंहारची पैसान एक आधनी को वजिमी राश्य के रूप में हो रहे हैं। इसके लिए सबी देश्पादी जिसे इसकर हमारे परिश्यमी गिवा पताई देए। आप जैसे लिवाओं की मुझा के कंपरी हैं। हम आज दुनिया में दूसरा सबसे वड़ा स्टार्ट अप एको सिस्टम तयार करें। और आजमें सब्सक्राइब की इससे लेकर अंत्रिक सुट्याइब के शिक्र में आजों को उप्लवियां आशिक करने में सब्सक्राइब। सत्यज़गर में आधिवासित आधियनों की बहुत बढ़ी आवावा था। मुझे इसकास की पुसंदता है कि गुरू नाशिदास इसकी बिजायर अमारे आधिवासित बेटे बेटियों के जीवन में शिक्षा की जोटिक का प्रसाद था। मुझे ये बताया गया है कि विश्चुरी जैले ने शिक्षा एवन तोर के सम्मंद में नवा चाहर को भुष्टान थेमें इसके लिए विलुक्त बहुरे आधिवासित आधियों के संदक्षन देटों इन देट लाइंविज सेंटर की सापना है। इन आधियों का संदक्ष्ट समाथ के लिए बहुत नहीं हुआ है। क्योंकि आधियों को बताने से हमारी तना पराओं और स्विश्चिती की भी तर्षा भुष्टे है। मुझे बताए हुआ है कि इस बिश्चिते भी तयाले के पूर्ड विश्चिती की थजबात है। मुझे बताए है। इन इस विद्यारे के पूर्ड विद्यादियों में से कई प्रशाशक, टेख्णोप्रेट, वैज्यानिक, आधिदेश और दुनिया के अने उस्तर स्कामों में अपनी सेवाय दावाद। उन सभी से भिला अन्वोगी कि अपना कुछ समय और संसाथ में विद्यारे के स्ट्शिक वस्तों कार्यों दोते और विद्यारे को कमार दोते हैं। मैं इन सभी पूर्दिशाद को से उन्हें और अगोर्द करूं। किर्क भी पूर्दिशु है अथारर जिस्ते के शिप लिद्यारत की वर्स में एक बास भास कर दियों। मुने लखता है फुष्ते वहां पर सिप्ष्ट परास कर रहें विद्यार के अंज़ए होता बहुत हुस्त तबहुत बस्त कर दिलिविए उस्तर गूर्शष। पिसकी वातन में चतिस कड़ आया था, तो इरणार में माई का स्वासायता था नोहों और सितान सरुभू के माई ज़नों से भी मिलने का स्वासा था वे लहों बिलन कर एक ही परिशन में खेटी, बाकवाणी, पचुर पादन, नोगी पादन, सहेद पादन, जेरिक खेटी और राइस में चलाने जैसे कालिकाट और उन्हों ने इस प्रकार की सबस्ता पाकर देज एक निसाल देज़ उस याक्रा के जोड़ान मेंने नक्सरी इ के इस ताकित आपका दिव्या मंदिल में विद्य आधम से उनके अन्हों सुनें और उनकी संकर कर सक्की बिए को जिस्गा तिक आपकी विजार्द आया से प्रमिर उस प्रिवरात की जाने जाए पिस्गरें परिवारं को सिक्षा की रोजनी के तारे आगे पढ़ने का जो प्रदेश के हुप मत्री स्री भूपेश पर घेजवारत नव जवानों को रोजकार, फेटी राग के लिए भी जाने बारी सुर्जायन सरा आमने यह बहुत प्रशंद्रा की बात है कि कुराजी पती के रूप में विश्यूर के आरे को स्री अश्वक मोज़क जैसे शिक्षा भी और प्रफिसर अंजिला गुपताई जिस्री मुझावान को प्रफिक का नेपर दुप्राव सर्टि स्री स्री गुपताई भी आजरी रहुत खान केकि शब्रफियास किये इस नेपर प्रफिक की प्रस्टो भूमि प्रुप प्रफिद्राष भास को अपने लिए कुछ माखवा आंश्यूर स्टर्ने को जैसे गान वादे 10 परस्टों है, यह विश्विज़ जयाने, जैसके सरवोक्तम विश्विज़ जयाने सामेर लोगा, यह के सेंटर अपश्लेंस यादे, इसके काटिए कुछ मात्वा कांसी गर्चा हमें प्रक्षा, तक ही आगे वड़ा हूँ, एक नेकीज में इसके सासा औ सेंटर विश्विज़ जयाने से प्रक्षा भी, के नेकीज में शहिए के है, वी चुछ चाहूँगा, गुद घासविज़ जयाने सुन है, यह स्पिकार की मानकी जो बंधी जयाने होता है, वो performance ja אח grad are the state universitie is the better than that or is going to in a subset not even with spiritual dialect area but in a I am expecting all the central universitie including the present one to perform better as compare to the state universitie in terms of standard of education and other allies and I say You all are mandated to prove your worth being essential in us. और मैं कहता हूँ कि जो लक्ष हमारा हूं का होता है, तो हमारे प्यास की उस हिसा में अपने आप प्रवर होगा है. आपने एक बात पिर मैं आज की जिछान समात में प्रोजें कि वार्वार्ट का आप करने वाले सरी विज्यासों को बढ़ाई देता हूँ. मेरी कामना है कि जिलन के नहीं सरण में प्रेश करते हूए, आप सब आपने सिक्षपों से में इसी तथा माता किता के वो बढ़ों से मेरे आश्रीवार्ट के वार्वर्ट ठूप सफलता प्राप्ता है. चुहार के अंखाना संसू, आप का जिलन सब मांगल में हो, धन्रवार्ट जै. चुहार के अंखाना संसू, आप का जिलन सब में हो, धन्रवार्ट जै. चुहार के अंखाना संसू, आप का जिलन सब में हो, धन्रवार्ट जै. जै. झार यहार कें जिलन सब में है। कि अंप जिलन सब में हो, धन्रवार्ट जै. झार लिए, उन्रवार्ट जै. झार के झार जै. झाल झाल